Broadway तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडान 2020 सरहे डास ने विदेशनु जानुवेगा झाए, जानुद ng सिख एकाश्य ने मेरे वन पीयार प्रीष संहरी अनीध। । इंपेलन टीजिया टीबिघ इन्हां चैशिया बर्त गिया बार्ध बेस hanya बेसिकी जान का भी जानुदें। बिल्कुल दीपक जी पर्थ जड़ा सिटी है, this is one of the best and developed city of Western Australia and moreover advantage तो अनू पर्थ विच पढ़नता की मिलदा है के एजड़ा एरिया है, एर रीजनल एरिया देविच अकाउंट होंदा है, so तुसी अगर रीजनल एरिया जा अपनी एजुकेशन गेन करदे हो, ता फाइव इस तो बात अगर स्टूडेंट उस एरिया दे विच रह के अपने पोस्ट स्टडी वर्क पर्मिट दे दोरान अपना एक्स्पीरियंस भी गेन करदा है, तो उधे एक्स्ट्रा तानू स्टेट नूमिनेशन दे 15 पॉइंट मिल देने, so in total तुसी 20 पॉइंट्स अडीशनल गेन कर सकते जिदे तुसी अपनी PR फाइल कर दे ऑस्ट्रेलिया है, so moreover, जिड़ा स्टूडेंट पर्थ विच जाके पढ़ रहा है, ओदे लिए अगर हो एजुकेशन कंप्लीट कर दे है, वदी एक्स्पीरियंस गेन कर दे ता ऑस्ट्रेलिया दे विचोधी सेट्लमेंट जिड़ी है, comparatively, बागी cities दे accordingly, जमें आपा Sydney, Melbourne या Brisbane दी गाल करी है, ता काफी easy रहता है, so अगर गाल कीती जावे, further universities दी तो जिड़ी इडित कवन university है, one of the best universities है, Australia दी, moreover, university जिड़ी है, establish कीती गे, इसी in 1991, so काफी लंबे समय तो students नो अपनियां जिड़ियां education services ने ओफर क security और state of art excellence, academic excellence देना, जी, मैं चाह मांगा के students नो बहुत ज्यादा concern रहना है, सब तो पहला है, eligibility criteria दा खास करके IELTS का, बिल्कुल दीपक जी, अगर आपा गाल करिये, Australia नो लेके specifically, ता इडित कवन university दा जेड़ा admission criteria, minimum 60% तो start होता है, so बहुत सारे programs available ने, either तुसी अंडर graduate level दे admissions ले सकते हो, post graduate level दे ले सकते हो, so minimum 60% दी जड़ी requirement है, तोड़ी की raise हो सकती है, जो के trade to trade वेरी कार सकते है, so अगर English proficiency exams दी गाल कीती जावे, ता first of all, अगर मैं IELTS नो compare करा, तो undergraduate level programs दी जेडी university requirement है, that is 6 each minimum, किसे module दे वेच या किसे program दो लेके specific कली, एक module दे वेच 5.5 चाला सकते है, and moreover, अगर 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 आजी level दे प्रोग्रेम्स दी गाल करी है, तो 6.5 not less than 6 दी requirement रहेंदी है, but variation 7 तक भी जान दी है, so इदियाँ जिडियाँ डिटेल्स ने, वेबसाइट दे अवेलेबलने, so तुसी university दी वेबसाइट दे उत्ते साफ करके, explore करके भी इनना ज्यादा डिटेल दे वेचे, समझ सकते ह वा जेड़ा major concern रेंदा है, वो fee structure रेंदा है, पर उस तो पहला मैं चाहूंगा कि एक वारी courses दा भी जिकतुसी जरूर करो, बिल्कुल दीपक जी, अगर अपा courses दे बारे गाल करिये ता, आपने को Feb और July intake अवेलेबल है, almost, हर एक trade दे लेई, students दे लेई, प्रोग्रम अव पहले बले, अगर दीपजी में specially आपारा, Arts and Humanities दे, जिरेवेच स्टूडेंट्स दो, Australia कहीं बार लगदा है के Arts वाले स्टूडेंट्स दे लेई, options बहुत कट ने, so specially अगर ऐसी उनिवस्टी दी गाल कीती जावे, Arts and Humanities ट्रेट दे लेड़े स्टूडेंट ने, वो जर्नल and Media, Media and Communication, Psychology, Criminology and Justice, Social Sciences in Ecology of Child and Youth Studies, so है बहुत एक्स्क्लूसिफ प्रोग्राम्स, Arts and Humanities दे, प्रोग्राम्स अवेलेबन ने, जिरेवेच मोस्टी बैचलर्स प्रोग्राम्म अवेलेगर, तुसी 10 प्रस 2 तो बाद, अपला ही काल रहे, हून गाल ओंदी है, फी स्रक्चर नू ल प्रोग्राम्स की माँदेने, नव कमस्टू बीदा पाट के, हून नेक्स अपने कोल फी स्ट्रक्चर की रहेंदा, तो अगर यूजी प्रोग्रैम्स दी गल कीती जावे, ता अल्मस्ट फी स्ट्रक्चर जड़ा है, ट्वेटी फाजं दौर्स तो स्टार्ट हूंदा है, 30,000 dollars तक per year cost करता है according to the trade and अगर master's program दी गल कीती जावे, तो they start near about Deepakji 29,000 dollars and goes up to 34, 35,000 dollars, so variation रहेंदी है trade to trade, उन fee structure नो लेंगे जो आपपा गल करते हैं तो student दा पहला सवाल हुंदे हैं कि scholarships की मिलनगे हैं, so it's definitely Edith Cowan University दे विच तो scholarships, academics अभेलेबल ने, अगर तो अगर तो अगर बहुत bright profile है, तो अगर तो अगर तो अगर तो अगर तो अगर तो अगर दिस्टिंक्शन दे ना ने यां ब्राइट ने, तो definitely तुसी 20% तक दी reduction जेड़ी है, अपनी ट्यूशन fee दे विच एन्वल बेसेज दे उत्ते ले सकते हो, इस तो बाद जेड़े स्टूटेंट early stages intake दे विच apply कर देने, offers और उस तो बाद जल्द offer letter receive होन तो बाद 5 to 10 days दे विच we अपनिया fee structure transfer कर देने तो ये दे विच उलना दी की time line है, दो सेट ने, जेरे विच तो 1,000 dollars तो लेके 2,000 dollars तक early incentive scholarships वी जेडिया ने offer कीती है, जादिया ने, so major भी गाल करिए तब बहुत बढ़िया scholarships students दे लेई as university दे लेचे available ले, so दोस्तो इस सारी detail थो नो दसी गई, I hope के बहुत जादा थोड़े वास्ते थोड़ा सवाल है, तुसी अपने profile नो लेके जानना चांदे हूँ के इस particular institute वास्ते तुसी eligible हो या नहीं होता है, तुसी सारी टीम नो कॉल भी कार साथ लग दे हूँ तानवा, thank you नमश्का दोस्त, जो दोस्त Broadway Immigration की services लेना चाहते हैं, वो कैसे हमारे साथ contact कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपको शुरू में जरूर बताऊंगा, so you just have to follow three steps, a simple three steps, number one, you need to visit our website broadwaystudy.com, number two, you need to fill a form website पे एक form होगा, you have to fill your name, number and the country you wish to travel and number three, उसके बाब, जब आप form समिट करेंगे, you can see our online counselors out there, you can select your counselor by just clicking any one of them and the video call will start automatically, जैसे ही आप किसी एक counselor के नाम पे click करेंगे, वो video call अपने आप automatically start हो जाएगी, so anywhere from India, outside India, you wish to take a Broadway Indication Services, you can apply with us online from your home, from your country, thank you.